जाहिए साहब आने है, जेस्टिस मंदोखेल साहब उन्होंने एक फैसले को साइन किया, लेकिन जो गौर करने वाली बात है, जब हमारे पास डिटन ओडर आया असल में कुछ देर पहले ही, तो मैं पैरा टू पढ़ना चाहूंगा जो जेस्टिस मंदोखेल साहब के नोट का ह वो ये कहते हैं, वो ये कहते हैं, वी देफोर अग्री विधी ओडर डेटेट तैईस दो दोजाट तैईस, पास्ट बाया लेनेट ब्रदर्ज याईया अफीदियन अत्रमनिला जे, एंडिस्मिस्टी प्रेजेंट कॉंस्टिकूशन प्रेशिशन प्रेशन द्रॉप ने और पड़ा तो तो रसनाई गई थी, लेकिन जो फुटनोट है, वो अदालब में नहीं पड़ा गया, वो मैं पढ़ना चाहता हूं, वो बड़ा मानी खेज है, फुटनोट ये कहता है, मोरी बड़ा मतरप चाहता है, वो मैं तुह की करेंगा है, वो फूटनोटूब च reforms, वो था कशनः नहीं कानो कि लिए खेजी जू पेजिल्जूज通ी ह 35啊 औऱ गई थूबर, Decisions of the aforementioned two Honorable Judges dated 22-22-23 form part of the record of the case. That means के इस case के record में पांच में साथ मुझस जजज साहिबान के फैसले मौझूद हैं। उसमें से दो मुझस जजज साहिबान ने 23 दो को इन पेटिशन को डिसमिस किया। आज दो मुझस जजज साहिबान ने फिर पेटिशन को डिसमिस किया। तो चार मुझस जजज साहिबान ने पेटिशन को डिसमिस किया। तीन मुझस जजज साहिबान ने पेटिशन को मेंटेनेबल करा दिया। ये शुरतियाल है and this is the situation अब आगे इस पर जो भी प्रिशीड होती है पर ये सवाल का जवाब दे दू मेरे ख्याल में इसमें रिव्यू वाली बात नहीं है इसलिए नहीं है कि फैसला जब बहुत वाज़ हो और उसमें इभाम ना हो ये कोई हार जीत वाला वैसे भी केस नहीं था कि किसी की एहलियत और नाहलियत किसी की qualification, disqualification discuss हो रही है ये एक आईनी नुकता आया और उस आईनी नुकते की maintainability के उपर पहले बहस चड़ी और उस पहस के नतीजे में दो बातें सामने आई कि जिन दो मौज़स जजज सहबाम ने अपना mind disclose कर दिया था इस मामले को refer करते हुए उनके उपर इतराज उठाया गया कुछ जमातों के वकला की तरफ से और पाकस्तान बार कांसल की तरफ से जो वकला तन्जीम है उन दो जजज सहबाम ने अल्टीमेटली रजा कराना तोर पे अपने आपको बेंट से लग कर लिया रिक्यूस कर लिया मैं समझता हूँ कि उनका ये फैसला साहिब था क्योंके कहते है कि इनसाफ होता हुआ नजर आना चाहिए और उसकी कोई बैक ग्राउंड भी और हिस्ट्री भी थी उन दो जजज सहबाम के हवाले से अब साथ जजज सहबाम में से दो जजज सहबाम तईस तारीख को अपना फैसला दे के दस्खत कर चुके उन्होंने का कि हम इन प्टीशन को मेंटेनिबिलिटी की बन्याद पे खारज़ करते हैं ये काबले समात नहीं है सूव मोटो का इक्तियार भी इस केस में इसलिए इस्तमाल नहीं होना चाहिए के मौामला हाई कोर्ट में पेंटिंग है और 184 तीन की जो सुप्रीम कोर्ट की अदालती उसमा की पावर्स हैं उनके बारे में उन्होंने ये राय दे दी आज जब फैसला आया पांच रुकनी बेंच का चीफ जस्टर साब ने इस हरसे में ये मुनासब समझा कि वो दो जैजसाइबान क्योंके अपनी फाइनल उपिनियन दे चुके हैं वो फर्दर इस मौमले में नहीं बैठना उनका मुनासब तो लहाज़ा उन्होंने जो दीगर पांच जजसाइबान थे उनको बेंच का हिसा बनाया और उनके सामने केस आर्ग्यू हुआ आज के फैसले में तीन जजसाइबान ने कहा कि ये प्रोसीडिंग्स में टेनिबल हैं और उसमें उन्होंने मजीद एक दो चीज़ें डिखी जो इटनी जनल साब ने आर्ग्यू कल की थी एक तो जो आइन का आर्टिकल टू फिफटी फूर है जो के ये कहता है कि अगर आइन के तहट किसी चीज़ को एक मुकररा वक्त में होना है और वो चीज़ उस मुकररा वक्त में नहीं हो सकी वो एक्शन नहीं हुआ तो इस वज़ा से वो गहर आइनी नहीं होगा कि उस टाइम फ्रेम में यानि के इन्तखाबाद नवे दिन में नहीं हुए आज उन्होंने ग्राउंट रियलिटीज देखते हुए उन तीन जैसाबाने भी कहा कि गवर्नर और एसी पी या सदर और एसी पी मुशावरत से डेट दे और कोशिश करें कि वो नवे रोज तो आप गुजर जाएंगे वो जो औरिजिनल नवे रोज थे जानी कि वो जो 15 अपरिल के अंदर अंदर थे लेकिन अर्लिएस्ट पॉसिबल जहां के इन्तखाबाद हो सकते हैं मुशावरत के बाद वो कोशिश करें इसमें कोई दूसरी राय नहीं है लोगों की भी यह राय है हम भी समझते हैं कि अगर हालात साथगार हों अगर इन्तखाबात इन्सानी जानों से ज्यादा कीमती हैं या अगर मुलकी हालात अजाज़त दे रहे हैं तो 30, 40, 50 दिन में हों अगर वो 80, 90 दिन में होने हैं तो इसक्रेशन भी आइन देता है इलेक्शन कमिशन और बाकी स्टेक होलडर्स को इस बहस को छोड़ देते हैं आज की बहुत क्लियर जज्जमेंट है दो मौज़स जैजसाबान ने कहा कि हम इगरी करते हैं जो फैसला 23 फरवरी को दो दिगर अराकीम जस्टिस याई आफरीद आफिरी साहप और जस्टिस अतर बिल्हला साहब ने तरीयर कियें अपने लोड्स कि ये प्टेशन मेंटेनेबल नहीं हैं ये कावले समात नहीं हैं और साथ उनोंने कहा कि हम ये भी समझते हैं कि वो जो जो जैसाबान के फैसला जात हैं वो आज के इस फाइनल ओर का के बाद ना रिवियू की जरूरत है ना फर्दर तश्री की जरूरत है मैंने अपना जाती मौकफ दिया था अब मैं समझता हूँ के टरी जहन साब की राए आने के बाद और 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 को पढ़ने के बाद हमारा मौकफ ये है कि ये पेटीशन्स चार तीन से मुस्तरद हो गई है चार मौज़स गैजसाबान को लिखते हैं कि ये काबले समात नहीं है अब ये फैसला कानून और आइन के मताबक हाई कोर्स पे जो पेंडिंग प्रोसीडिंग्स है उनमें हो जाना चाए अब बड़े सीजन्ड लॉयर हैं आप ये बताएं कि चीफ जिस्स ने आके फैसला माना जाए आप चार तीन कह रहे हैं चीफ जिस्स ने तीन दो से फैसला दिया है देखिए एक बात तो तैश उदा है कि ये साथ रुकनी बेंच जो है साथ जजज सहबान जो है वो बेंच का हिस्सा थे दो जजज सहबान नौ में से रजा कराना तोर पे रिक्यूज कर गए थे साथ में से दो जजज जो आज बैठे हुए थे पांच रुकनी में और उने कहा कि हम अपने जो ब्रेदर जजज की उपीडियन है अर्लियर के ये पिटीशन में नहीं है हम उन से अग्री करते हैं और उनका वो जो तैश तारीफ का हुकम है डैट इस पार्ट इंडोर्स करते हुए तो सर्थ चार तीन क्यों नहीं अनौंस किया चीफ जिसस ने तीन दो क्यों अनौंस किया आप मेरे ख्याल में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनके अभी मजीद शाय डिबेट हो लेकिन कानून में कुछ चीज़ें वाज़े नजर आ रही होती हैं मेरी न लेंगे मेरे नाजर में को आप चार तीन की रेशो बता रहे हैं यह बहुत चार का मद्न की आप हीकोर्स जो फैसलभ करेंगी को पीन दिन के लगां कि अधिया आप का रहे के लृफूर्स और अधुन आप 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 आएगी कि आप दो आप दिगे तीम जाई साय बाइब कि अधिया देख के अधिया कि वहाले की है उन्हें वहीं जो कांसिक्यूशन के मुझा रूज करूंगा कि सबसे जदा जो ब्रीच आफ कांसिक्यूशन की है वो सदर मुझात ने माजरत से की है जिन्हों ने एक फैसला करके ठाप के और फिर उसे वापस लिया और उनके वकील साब ने आला जर्फी का मुझारा करते हुए अधालत में कहा कि मेरे मौकल जिनकी मैं नमाइंदिगी कर रहा हूँ उन्हों ने अपने अक्तियारास से तजावस किया तो ये बात भी जरूर आनी चाहिए कि आया सदर मुमलिकत आईनी उदा रखते हुए इन सारी चीजो एक बहुत बड़े मनसब के फाइस करता है उनका बड़ा किरदार है इसमें वो इस तरह की बाते करें जो के उनके मनसब के इफ्तियारात में नहीं आती ये एक अलग बैस होगी आपने कहा कि हाई कोर्ट देखिए अभी ये फैसला आ गया है अब हाई कोर्ट में दखास्ते खारज नहीं हुई अभी तक दोनों हाई कोर्ट में पेंडिंग है पिशावर हाई कोर्ट में मामला जेरे तनकी है लहुर हाई कोर्ट में इंट्रा कोर्ट अपीर्स मौजूद है इसकी तशरी उन दोनों हाई कोर्ट में भी हो सकती है पाकिसान मुस्लिम ने नून के पाकिसान पीपल्स पार्टी के और जे-ई-ई-ई-फ के वो कलास आवान अदालत में मौजूद थे ये बात हम अन रेकॉर्ड कह रहे हैं कि कोई अलेक्शन से नहीं भाग रहा हमारा सिर्फ ये कहना है कि इनतखाबाद की तारीख और इनतखाबाद के इनकाद इस मुल्क में हमेशा इन कानून के मताबत होते रहे हैं और तारीखों में रदो बदल होता रहा है ये पहली दफ़ा नहीं होगी कि तारीखों में रदो बदल हो हमारे वकील साथ ने एक मौकफ पेश किया ये मुकदमा मैं कौम के साबने रखता हूँ कौम फुद रिसाइड करे इजासद दे के मुझे अगर हो अगर आप इजासद दे तो मैं बोड़न दाए इतनी बात उन्हों ने कही कि 35 अरब रुपए के खरच से डिजिटल बर्दम शुमारी हो रही है जो के आज शुरू हो गई है और उसका रिजल्ट जो है वो 30 अपरल को दिया जाए पाथ साल से ये बहस चल रही है कि जो पिछली बर्दम शुमारी है वो दुरूस नहीं थी वो रखबे पे नहीं वो अबादी पे होगी हमारे बुल्के जो फेडरेटिंग यूनिट्स है उन में हलका बंदियों के बाद उतार चड़ाओ की अबीद है सूबों के अदर भी पंजाब में आपको पता है कि सराइकी सूबा या मुलतां सूबे के बारे में लोग कहते हैं कि जी साउथ पंजाब में वो फंड्स नहीं जाते और फंड्स की तकसीम भी अबादी के तनासुब से होती है रेप्रेजेंटेशन भी आज पंजाब में आप एलेक्शन करा रहे हैं सैंसिस से पहले कौमी असेमली जाएगी सैंसिस के बाद अक्तूबर में तो ये एक तो सबसे बड़ा कौन्फिक्ट ये आएगा कि जहां पे अबादी का तनासुब कामिया ज्यादा हो गया वहां पे कौमी असेमली की सीटें और तनासुब में फर्क पड़ेगा सूबे के एक एक हलके के ओपर सारी फॉर्मेशन चेंज हो जाएगी दूसरा सदीकी साब दूसरी बात मैं 254 सदीकी साब दरा एक मिनट मुझे दे दूसरी बात ये है कि हमने तारीक से सबक सीखा 1977 के इंतखाबाद पाकिसान पीपल्स पार्टी जीत जाती अगर निगरान हकुमतों के साथ तो शायद वहां पे तहरीके ना चलती और मार्शल्वा मसल्थ ना होता 1997 के इंतखाबाद पे जब पूरी बुस्लम लीक नून ने दो तहाई ली लोगों ने उंगलिया उठाई इसके बावजूद के अवाम का फैसला था दो हुजार दो मुशर्व साथ ने अलफ हो पे कराया मर्जी के लोग अपॉइंट करके अठारवी तर्मीम में पाकिस्तान भर की सियसी जमाते जिनमें तरीके इंसाफ भी शामल थी 224 इंटर्डियूस करवा के एक मैकनिसम फरहम किया कि आप निगरान हकूमतों के साथ इंतखाबात कराएं अब आज दो सूबों में सियसी हकूमते काइम हो जाएंगी कोई आइन और कानून ये इजाज़त नहीं देगा ना देता है कि उन हकूमतों को कौमी इसमली के इंतखाबात के लिए सिस्पेंड कर दिया जाए और वहां पे लेवर प्लेंग फील्ड हो हो सकता है वहां पे मुस्लम जी गनून की पंजाब में हकूमत हो हो सकता है किसी और जबात की हो सर ये तमाशा चलता रहेगा आठ महिने हम इस प्रॉसस में रहेंगे और फिर उंगलियां उठेंगी इसलिए लेट इलेक्शन कमिशन और अधर स्टेकोल्डर्स डिसाइड के और लेकूबर में इलेक्शन हो गाए देखिए ये इलेक्शन कमिशन को इन सारे फैक्टर्स को देख के ये चीज़ भी ते करनी है मैंनी कहता सर्फ कोई इलेक्शन से भाग रहा ये एक आईनी पुजिशन थी जो के आपने कहा आपके सामने रखना जरूरी थी आज के इस फैसले पे हमारी जो विपीनियन और राय ये है या तश्री ये है हमारी के ये चार तीन का फैसला है और मामला और ये चार तीन की वज़ा से ये मामला अब हाई कोट्स के लाई देखाएद होगा वजीर कान नसी तारडर और टाउनी जोर्नल की मीडिया से गुपतगू हमने अदारा ये तारडर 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 नसी तारडर ने कहा कि जस्टिस अधर्मनला और जस्टिस याया अफरीदी ने दरखास्तों को मस्तरित कर दिया है दो जस्टिस ने कहा कि गवरनर और सदर मुशावरत करें